आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार सजर सुनाय जाने की 11 दिन बाद उन्होंने से सेशन्स कोट में याच का दाकिल की थी उनके सूरत रवाना होने से पहले कॉंगरस नेता और उनकी बहन प्रियंका गांधी उनसे मिलने पहुची वो राहुल के साथ सूरत के सेशन्स कोट भी पहुची थी इससे पहले सून्या गांधी ने भी राहुल से मुलाकात की उनके साथ का इदिक गज कॉंगरसी नेता मौजूद रहे दरसल सूरत में मुख्य न्याएक मजिस्ट्रेट एचच वर्मा की कोट ने मोधी सन्नेम को लेकर राहुल गांधी के ओर से की गए एक चिपड़ी के संबंद में दैरापरादिक मानहानी के मुकदमे में उन्हें 23 मार्च को दोशी करार देते हुए दो साल के कारवास की सजा सुनाई थी हालाकि अदालत ने राहुल गांधी को उसे दिन जमानत भी दे दी थी और उनकी सजा के अमल पर 30 दिन के लिए रोक लगा दी थी ताकि वो उपरी अदालत में अपी दाखिल कर सके वहीं इस खबर पर जादा जानगारी के लिए हमारे सहीयोगी गौरफ शिर्वास्तव हमारे साथ जुड़े है गौरवाज राहूल गांधी को 13 अपरेल तक के लिए जमानत दे दी गई है और कोट के अंदर क्या कुछ है हम देखने को मिला देखे ननी सबसे महपूर बात यह है कि लगातार हम देखे रहे हैं रस्षक कसी का जोर लगातार बीजेपी और कॉंगरिस भी चलना है अगर हम बात करें अडानी हिंडबाग रिपोर्ट को लगातार को लेकर हम लगातार बीजेपी कांगरिस पार्टी पर हमलावर हो गई थी लगाता और आरूप टारिप के दोल लगाता चलते चले आ रहे थे उस भी राहल गान्डी में जिस तरह से यहां पर बीच में रहए सTr dipराद में जनी तो पर रह करने सब्सक्राश कोस्ति तो लगाता जारी रहा और यहां पर रहो गी हैए रहा हो गये यहीं है गौरफ तीज दिन का टाइम तो लोवर कोट ने दे दिया था लेकिन अभी यह 13 अपरेल का क्या मतलब है कि तिरा परेल का मतलब है कि लोवर कोट ने उनको जब फैसा सजा सुनाए गई थी उनको अंतरी मिले थैंडें जमान के वां को 30 दिन का समय दिया गया था कि 30 दिन के अंदर आप इसके लिए अपील दाखिल कर सकते उसके लिए राहुल घंजी ने यहां पर अपील दाखिल कि अपिल माफिन ही लगातर कहते रहे कि माफिन मांगूंगा और अधिस मारत वह तो इसको एक इतिहास देटेखते हुए अपने आपको इतियास बनाने के लिए यहां पर चुकबाय थी राहल गांदी शुरू की थी राले टेक्ट की बात करें यह तेज मारस तो सही दिपस की बात करें उच दिन भी दो लोगों तो आप नहीं मांगे गई थी तब मादमा गांडी को भी 6 सजा हुथी राजगरु यहां पर माफी नहीं मांगेंगे तो कहीं नहीं मांगेंगे उन्होंने इतियास बनाने का प्रयास किया था उसको लगातार सत्ता करें वह अंदुलन होने थे कॉंगर्स पार्टी लगातार उन कह रही थी राहल गांदी सा ना इंचाप हुआ है और बीज़ेपी इस मामने पर ताना साही रवया अपना रही है फिराल यहां पर 13 पहले की तारी मुकदर की गई है कि तारी पर क्या होगा क्योंकि यहां पर तारी के मादर सुनवाई होगी और पर पहुंचना जरूरी है हमती है तो काहिए मुस्कान जो की सरच़ा यहां पर रद द हएक सरचा होती आपको सरिजा होती है तो आपको विनुदी यह सबाह और नीमीग नींका सबाह हो भीरांति सबाह नहीं जा सकती है वाप estou बिल्कुल गरफ जिस तरीके से राहूल गांधी जब आज कोट पहुचे तो उनके साथ तमाम कारिकरता भी कोट के बाहर देखने को मिले वही वो अपने परिवार को भी लेकर पहुचे तो ऐसे में तमाम विपक्षी पार्टिया हैं वो अब कह रही हैं कि कही न कही कॉंग्र जान बूच कर अपना शक्ति प्रदर्शन करना चाहती थी जिस वज़े से राहूल गांधी अपने परिवार को लेके पहुचर कार्यकरता कोट के बाहर मौजूद रहे जी मिलकुर मस्कार यहां पर बीजेपी का यही रवेया बीवी का कहना है कि जहां पर कॉंग्रेस पार्टी गलत होती है बहां पर कॉंग्रेस पार्टी पूरी तरह से यहां पर विबाद प्रस्पन करती हमने देखा था जब सोने गांडी को राहूल गांडी को प्रिंका ग लेकिन गौरफ हमने ये भी देखा है कि जब भी किसी भाजपा के नेतर की पहले पेशी हुई है या किसी मंतरी की पेशी हुई है तो वो भी अपने समर्थकों के साथ कोर्ट में पहुशते हैं तो क्या ये कहा जाए कि भाजपा भी पहले दबाव बनाती थी अब देखेंगे अब बसकान सबसे मैट पूर बाता है कि रास लोकतंत है रास तंत रहे यहां पर सबको यह अधिकार प्राफत है कि अगर आप लगते उसका बोड़ कर सकते हैं पर सबसें मेट पूर बात है कि पूए कोई कारभाई होती है उसके लिए ब्रोट प्रसंद करना करकरता होगा उतरना रोड पर उतरना धना परसंद करना यह आजकी दिए लोगतां की बेस्ता बन चुकी हो चाहे बीजेपी के बात बात करें समय पार्टी के सोचल मीढीया हैंडल मानीज जगन अरबाल को गरपतार किया गया था उसके बार हमें परमें देखता तो तमाम क बिल्कुल धन्यवाद गौराव इस खबर पर हमारे साथ जूरते होई दरश को तक तब आम जानकारी पहुचाने के लिए दोजर चौबस के लोगसबचनाव में बसपा के साथ गठबंदन के उमीद छोड़कर समाजवादी पार्टी अब दलितों को लुभाने की पूरी कोशिश कर रही है जहां एक तरफ पार्टी अंबेडिकर जहनती पर अपने अभियान की शुरुवात करेगी तो वहीं आज सपा सुप्रीमों अखिलेश यादव रायबरेली में एक समारों में बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक काशी राम की प्रतिमा का भी अनावरन करेंगे तो निकाय चनाव और थोज़र चनाव सभी पार्टी के लिए किस हद तक है मैं हम ये तस्वीरों के जरीए देख सकते हैं क्योंकि सपा सुप्रीमों अखिलेश यादव अब जमीनी इस तरफ पर कारकरताओं के बीच पहुच रहे हैं लोगों के बीच पहुच रहे हैं वह एक शाहिया जिस तरीके से सपा सुप्रीमों अखिलेश यादव काशी राम की प्रतिमा का अनावरण करेंगे क्या कुछ संदेश वो इस अनावरण के जरीए देना चाहेंगे देखिए ये एक सपा संदेश है सपा के राष्टे अखिलेश यादव के द्वारा की आने वाले समय में जो ओबीची से लेकर दलिद वोट है जो खिसकता चला जा रहा है पहले बीच पी के पास था दलिद कोर वोटर था बीच पी का इसके बाद दलिद जो है वो लगतार भात्यंद पार्टी का वोटर बनते चला गया अब समाजवादी पार्टी के राष्टी अगलेश की यह पूरी तरीके से प्लानिग है कि जिस प्रकार से माई समिकर उनके साथ बरसों से चला आ रहा है और अब वोबीची से लेके दरिद वोटरों में अपनी सेंद मारी कर स इस पर संदेज जाता है दली वोटरों के लिए के समाजवादी पार्टी जी भी आपके लिए सोचती है आपके लिए खड़ी है और आप समाजवादी पार्टी की बिचार दारा से जुड़िए यह इस पर संदेज जो है वो सपा के राष्टी अधिश अखले स्यादों के द्वारा दिया जा रहा है क्योंकि इसके पहले भी देखा जाए तो परसाद मोरिया का लगतार समर्थत किया उनके बयानों के द्वारा और जितने भी बसपा से जो लोग आए हैं समाजवादी पार्टी में समाजवादी पार्टी ने अपने संगठन का विस्तार करते हुए जो राष्टी माह सच्चिव है उनकी संक्या बढ़ाई है और तमाम जो बड़े पतादिकारी है उनकी संक्या में भी काफी इजाफा किया गया है और रागामी लोगसवाद चुनाओं और निकाई चुनाओं को देखते हुए एक इस पर संदेश है सभी को कि जो कोर वोटर के साथ फिर गटबंधन क्यों नहीं कर ले रहे या अखिर जो पेच है वो कहां फस रहा है क्योंकि अगर दोनों गटबंधन कर लेंगे तो दलितों का पूरा वोट इन ही को मिल जाएगा कही ना कहीं ये कहा जा रहा है तो ऐसे में गटबंधन से हिजक कैसी तब जो को समाजवादी पार्टि को अनुट जो वोट कर रहे थे लेकिन जो पस्नाजवादी पार्टि को को और आफ पर याट Серफ्वा रही कि प्रकारन जो है तुकि प्रकार आई गई है वह ऊंसराइक जबताए गई हैं और तो तमाम मतभेत भी आth लिखे लूटर नुटर के समजवादी पाठी से जुर नहीं पाएथा ल 150 समाजबादी पाठी के सभी वोटर जुड़े थे लोग्सभाद चुनाव में जो समाजवादी पार्टी है वो सी पांच सीटों परिवार तकी सिमट गई थी ते जाता बढ़िया पदसन किया तो इस गठबंदन का सबसे दब फायदा जो है वह बस्पा का हुआ था वह समाजवादी पार्टी को काफी नुक्सा उठाना पड़ा था तो अखलेश यादो यह बात जानते है कि वो जिसके साथ भी खठबंदन करके चुनाव मैदान में उतरे है चाहे वो लोग सभा का हो चाहे वो बिदान सभा का हो उनको जो है समाजवादी पार्टी को जो है दिकते उठानी पड़ी है तो वहीं बीते दिनों बस्पा सुप्रीमो को एक बार गेस्ट हाउस कांड की फिर से याद आ गया और उनके जख्म एक बार फिर से हरे हो गया तो आखिर चुनाव के पहले यह यादे मायावती किसको साधने का प्रयास कर रही है देखिए जब भी दलित वोटर सी बात होती है दलित कोर वोटर की बात होती है जब भी दलितों की बात होती है तो बहुजन समाजवादी पाटी के जो सुप्रीमो है वो अपना वेक्टतों रखती है अपना बयान रखती है अपना पच्छ रखती है और हमेशा से ही वो समा करती है और हर बार उनको अगेश्ठाउस वाली बात याद दिलाती है इसके पहले जो तो तमाम लोगों ने इस बात की चर्चा भी की थी कि इनके साथ इनके साथ आपका पुराना मद्वेद भी रहा लिए उसके बुला के कड़बंदन भी हुआ कड़बंदन के बाद समाजवादी पार्टी की जो है वो पांस सीटों परी लोग सबाचनाव में अपने परिवार तकी सीमित रह गई थी उसके बाद ये कड़बंदन नहीं दिखाईती है और एक बिदायक जो है बस्पा का वो चुनके विदान सबाव में गया था बिल्कुल धनेवाद वे किस खबर पर जुन्दे होई दर्शकों तक तक तमाम जानकारी पहुचा आने के लिए तो शेरी निकाय चुनाओ की तह्यारियों को लेकर राज निर्वाचन आयोग भी अप पूरी तरीके से सक्रिय हो गया है निर्वाचन आयोग तो मनोज कुमार ने चुनाओ की तैयारियों को लेकर एक बैठक बुला इस दोरान बैठक से निकले प्रमुक सचेव ग्रै संजर प्रसाद ने बताये कि नगर निकाय चुनाओ की चर्चा के लिए सभी को बुलाए गया था इस दोरान उन्होंने बताया कि नगर निकाय चुनाओ को लेकर सभी पहलों पर चर्चा हुई है यहाँ पर नगर विकास के अधिकारी भी है और जादा जानकारी राज आयोग घी देगा निकाय चुनाओ को लेकर अब जो है एक तरफ सभी राजनीतिक पार्टियां जोरो शोरों से तैयारिया कर रही है जमीने इस तर पर जुड़ रही है और लगतार बैठकों का भी दौर जा रही है तो ऐसे में आज निकाय चुनाओ को लेकर कानून व्यवस्ता सहीत कई मुद्दो पर भी चर्चा की गई है तो निर्वाचन आयोग पूरी तरीके से तयार हो चुका है और आज एक एहम बैठक भी की गई है स्खवर पर जादा जौनकारी के लिए हमारे सहीयोगी विभांशु हमारे साथ जूर चुक है विभांशु निकाय चुनाओ से पहले आ तो हमारे सयोगी से हमारा संपर्ग चूट गया हम उनसे दुबारा संपर्ग साथने का प्रयास करनेंगे लेकिन निर्वाचन आयोग जो है वो बैठक भी कर रहा है क्योंकि लगाता अरब तारीकों का बस ऐलान भी कभी भी हो सकता है ऐसे में निकाय चुनाओ को लेकर निर निर्वाचन आयोग के एक बड़ी और एहम बैठक होई है तो इस बैठक के दौरान किनकिन मुद्धो पर चर्चा की गई कि आखिर किस तरीके से निकाय चुनाओ संपन कराए जाएंगे मुस्कार आपको बताएं कि निकाय चुनाओ में आरक्षन की लिस्ट जारी होने के बाद जो सरगर्मिया है वो तेज हो गई है तो वही आपको बताएं कि वाज निर्वाचन आयोग में आज एक बड़ी एहम बैठक रखी गए थी इस बैठक में निकाय चुनाओ को लेकर अगर देखें तो एक बड़ा वाजय है सातीफ साथ दो फेज में इस्पेसल प्रसांद कुमार और राज निर्वाचन आयूक्त मनोज कुमार समलित हुए साथ कई उच्छा दिकारी इसमें समलित हुए लगभगे 45 मिनट की बैठक हुई और इस बैठक में कई ना कई देखा जा तो जब चुनाओ होता है तो पुलिस में के बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है सांती पुर्वक और पारदरसिता के साथ चुनाओ कराना तो इन मुद्दों के साथ चर्चा की गई जिसमें चुनाओ आयूक्त और साथी साथ है प्रमु के सचे उग्रे है और तमाम जो आला दिकारी है वो चर्चा की अगर बात की जाए तो जब इस बैठक की खतम हुई तो उसके बाद राजे निराचन आयूक्त मनोज कुमार की से बताए गया कि प्रदेश के अंदर में जो तमाम जगों पर चुनाओ होगा इसमें पुलिस बल को कैसे ड्यूटी पर लगाए जागा इसको लेकर चर्चा की गई है साथी साथ है प्रयाप्त मात्रा में पुलिस बल को हम अपनी तरब से मागे है कि इससे फ्री एंड फेय से कराए जाएंगे तो लोगसमा विधान समा के बाद अब निकाय चुनाओ को भी इवियम से कराने की तयारी राज निर्वाचन आयो कर रहा है बाकी जो पद हैं जो बाकी अन्य पद हैं पदेश के अंदर में वैलेट पेपर पे कराए जाएंगे वहीं अगर बात की जाए तो जहां एक तरफ आज की बैठक में जहां चुनाओ के प्रारूपे पर मनोच कुमार की तरफ से जानकावी दी गई तो वहीं सुरक्षा विवस्ता को लेकर बीजी स्पेसल प्रसांद कुमार की तरफ से कहा गया कि पुलिस बल्पूरे मुस्तैदी के साथ उत्तर प्रदे तो बीक्यों नहों तमाव इपक्षिदल ये कहते है कि घोटाला हुआ है जो चुनाओ है वो पारदर्शिता के साथ नहीं कराये गए तो ऐसे में पारदर्शिता से चुनाओ कराना कितना एहम हो जाता है और क्या कुछ जिम्मेधारी हो जाती है ऐसे में जे विल्कूल आपको बता दे तो हाल फिल हाल में अगर देखे तो बीते कई सालों में जो चुनाव हुए है जाहे उत्तरपदेश का विधान सवा चुनाव हो साथ ही 2019 का लोग सवा चुनाव हो कई न कई बिपक्ष हमेशा अपनी हार का ठीकरा इवियम पे फोड़ते हुए मगर पूरी तरह से देखा जाए तो प्रसासन और चुनाव आयोग हमेशा से ही लगतार पारदर्शिता के साथ चुनाव कराते हैं बात की जाए तो अगर कोई भी विपक्ष के व्यक्ति के दरब से सवाल उठाय जाता है तो उसका अस्पस्टी करन विभाग के द्वारा द चुनाव पर विपक्ष कही ना कहीं इवियम पर हमलावर होते हुआ है बिल्कुल उत्रप्रदेश का निकाय चुनाव महापर और साथी साथ है बड़े सहरों के अंदर में इवियम से चुनाव होंगे तो देखने वाली बात यह होगी कि विपक्ष इस पर कितना हामी अपन भरता है बिल्कुल विभांशु आजे कहें बैठर कोई है लेकिन अभी तारीकों का अप्चारिक रूप से ऐलान नहीं हुआ है तो क्या लगता है कि यह जो निकाय चुनाव है यह यूपी में कब तक होंगे जे उत्तर प्रदेश का निकाय चुदाव माना जा रहा है कि 15 अप्रेल से पहले तारीकों का एलान हो जाएगा इसको लेकर जहां एक तरफ आपने देखा कि आरक्षन की सुची नगव विकास विभाग और नगव विकास मंत्री एके सर्मा की तरफ से जारी किया जाता इसको लेकर जानकारी दी जाती है अब इसके ठीक बाद माना जा रहा है कि वोटव लिस्ट की जो लिस्ट जारी होने वाली थी जो पिछले तीन दिनों से जारी होने की बाते कहीं जारी है और इसको लेकर अब राज निर्वाचन आयोग माना जा रहा है कि जल जल वोटव टेस्ट जावी कर देगा जिसके बाद चुनाओं का एलान यानि कि चुनाओं के तिथियों का भी एलान करेगा जिए बिल्कुल दानेवाद विभांशु इस खबर पर हमारे साथ जुर्ते होई दर्श को तक तमाम जानकारी पहुचाने के लिए वहीं प्रियागराज में अश्रफ को दुबारा लाने के लिए पुलिस बरेली पहुची है जहां उमेश पालापरेंट केस में सीजे एम कोट में अश्रफ की पेशी होगी साथ ही उमेश पालापरेंट केस में रिमांट बनेगा पता दे कि पुलिस सीजे एम कोट में कारी के लिए हमारे सहयों की पवन प्रियागराच से सीधे हमारे साथ जुड़ चुके हैं पवन अश्रफ को आज बरेली से एक बार फिर प्रियागराच के सीजेम कोट में पेश किया जाएगा तो क्या अश्रफ को पुलिस लेकर पहुच चुकी है और किस तरीके से सुरक्ष के इंतजाम है कि पिल्कुल मुश्कान 24 परवधी को अजिवत्ता विश्वाल को दिंदारे गोली और बंबार कर मौत के घास कर दिया गया था उसकुरे घटा में अतीक तथा बरेली जेल में बंद अश्रफ के ऊपर इस घटा का सड़यत रखने का आरोप लगा था और बीत कि अश्रफ को फ्र्याग्राज लाने कि कया रही है वसे च्छारा यहां बद बंद डतीका बार कर दिया गया था ठाख में तो लेकर बहुत्द वारा में में अब बाइसकुरी कर दिया गया था प्र्यागराज लाने की क्यावत कर रही है। जोड़ी जाएगी क्योंकि एक पहने बीच जाने के बाद पुलिस लगातार अभी तक उमेशपाल अत्यागान को लेकर गुद्टी सुल जाने में लगी हुई है तो अतीक एहमाद और उमेशपाल का नाम मक्तरूप से सामने आया है तो ऐसे में पुलिस उमेशपाल को पोर्ट में पेश कर फिर्चे रिमान लेने की अरजी डाल सकती है क्योंकि उमेशपाल अत्यागान को लेकर पुलिस के कई ऐसे सवाल है जो अभी तक अंसुल्जे है क्योंकि जब लगातार घटना के बाद से लगाता जो तस्वीर अभी तक सामने आई है पुलिस की जो चुनावती है वो लगातार बढ़ती जा रही है क्योंकि एक महिने बीच जाने के बाद भी अभी तक उमेशपाल हत्याकान के हत्यारों को पुलिस किसी भी तरीके से ना पकर पाई है और ना ही गिरबतार कर पाई है और सबसे बड़ी बात यह है कि कितने भी चेहरे अभी तक सामने आये थे तो अभी तक पुलिस की पकड़ से दूर है तो ऐसे में जब पीर से प्रियागराज जाकर पोर्ट में बेश किया जाएगा तो निशी दूरूप से पुलिस रिमांड पर लेने के अर्जी डाल सकती है जो तो अभी कैसे सवालों के जबाब अतिक हमद और अश्रब से लेने है अगर खबरों की बात की जाए तो यह भी जा रहा है कि गुजरात के सावरमत की जेल में प्रियागराज की एक और पुलिस ट्रींग पहुंच चुकी है जो अतिक हमद से पोस्ताश करेगी अगर पूरे घटा की बात की जा तो कई ऐसी बात है जो अभी तक सारवरमत की जेल पहुंच चुकी है जहां पर पूचताच की जाएगी तो कितने दिन तक ये पूचताच चलेगी और कौन-कौन से ऐसे एहम सवाल होंगे जो इस दौरान पुलिस पूचने की या सच उगलवाने की कोशिश करेगी जी बिल्कुल आपका सवाल इसलिए भी और महत्मौन हो जाता है क्योंकि उमेश पाल हत्याकांड का मुख्यारोपी अतीक हमात पूचताच के सावरमती जेल में बंद है तो ऐसे में उमेश पाल हत्याकांड का कुलासा करना पूलिस के लिए सबसे बड़ी चुलोती है और पूलिस अतीक एहमत से उमेश पाल हत्याकांड से जुड़े तमाम जो इसके मददगार थे जो इसके करीबी थे पुलिस अभी भी लगातार इस पुरे घटता को लेकाए पूरे तरीके से खाली न ummा रही है क्योंकि जो मुक्य आरोपी है वो अभी तक अभी भी पकड़ से दूर है और लगातार जब ड़ाईने तस्वीरे सामने आ रही है वो भी पुलिस के लिए एक बड़ी चुनोत नहीं है बिलकुल नहीं बाद पवन इस खबर पर जुरते होई दर्शकों तक तक तमाम चान का रिपोच आने के लिए चार बुचे के चार बड़ी खबरों में फिलहार के लेत नहीं देश पर की तमाम बड़ी और ताजातरीन खबरों के लिए आप देखते रही है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार